नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। तो आज की इस वीडियो में हम Uttarakhand के महत्वपूर्ण तिथि पर आधारित एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। देखिए, ये वो क्वेश्चन है जो इससे पहले एग्जाम में पूछे जा चुके हैं और अपकमिंग एग्जाम में भी आने की संभावनाएं हैं। ये क्वेश्चन बार बार Uksssc के एग्जाम में पूछे जाते हैं और आज की इस वीडियो का टारगेट है 500 लाइक का, ठीक है। 500 लाइक कंप्लीट होते ही इस वीडियो की पीडीएफ आपको Telegram ग्रुप पर मिल जाएगी। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है Telegram ग्रुप का, वहां से आप ज्वाइन कर लीजिए Telegram ग्रुप। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, Uttarakhand पंचायती राज अधिनियम लागू हुआ। तो ये देखिए बहुत बार रिपीटेड क्वेश्चन है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, 4 अप्रैल 2016 को लागू हुआ था Uttarakhand में पंचायती राज अधिनियम। वहीं बात करें पूरे भारत में पंचायती राज अधिनियम कब लागू होता, तो ये होता 1993, 1993 में, ठीक है। तिहत्तरवें संविधान संशोधन के बाद 1993 में पूरे भारत में पंचायती राज अधिनियम लागू होता। 24 अप्रैल को ये अधिनियम लागू होता, तो इसलिए 24 अप्रैल को पंचायती राज दिवस भी मनाया जाता है, ठीक है। पंचायती राज दिवस 24 अप्रैल को। अच्छा, आप पूरे देश में पंचायती राज अधिनियम 1993 में लागू हो गया, तो Uttarakhand में 2016 में कैसे? तो देखिए, इससे पहले जो था 2016 से पहले Uttarakhand में पंचायती राज अधिनियम जो था वो उत्तर प्रदेश की जो पंचायती राज अधिनियम की प्रणाली थी उस पर ही कार्य कर रहा था, क्योंकि जब ये अधिनियम आया 1993 में तो उस टाइम तो Uttarakhand था नहीं, वो उत्तर प्रदेश का पार्ट था, इसीलिए 2016 में Uttarakhand पंचायती राज अधिनियम लागू हुआ, ठीक है। तो ये डेट आपको याद रखनी है, 4 अप्रैल 2016। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में पृथक पर्वतीय राज्य परिषद का गठन कब हुआ? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, 1973, यानी कि 1973 में उत्तर प्रदेश में पृथक पर्वतीय राज्य परिषद का गठन हुआ, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है 1973 में। देखिए 1967 में गठन हुआ था पर्वतीय राज्य परिषद का, बाद में इसका नाम चेंज हो गया था। 1973 में इसका नाम हो गया था पृथक पर्वतीय राज्य परिषद। तो आपको याद रखना है 1967 में इसका नाम था पर्वतीय राज्य परिषद। अगर एग्जाम पूछा जाता है पर्वतीय राज्य परिषद, उत्तर प्रदेश पर्वतीय राज्य परिषद का गठन कब हुआ, तो आपको याद रखना है उन्नीस सौ सड़सठ, 1967। अगर पूछा जाए उत्तर प्रदेश में पृथक पर्वतीय राज्य परिषद, तो आपको याद रखना है 1973। और एक और क्वेश्चन इसी टाइप का पूछा जाता है, पर्वतीय विकास जन समिति, ठीक है। तो आपको याद रखना है पर्वतीय विकास जन समिति का गठन कब हुआ था, 1950 में, ठीक है। तो ये इस टाइप के आपको क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आपको ये सारे याद कर लेने हैं। पर्वतीय विकास जन समिति 1950 में, पृथक पर्वतीय राज्य परिषद की स्थापना 1973 में और पर्वतीय राज्य परिषद की स्थापना 1967 में। तो ये आपको पॉइंट याद कर लेने हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, लीलाधर जगूड़ी को व्यास सम्मान कब दिया गया? तो ये करंट का क्वेश्चन भी था 2018 का, तो इसका राइट आंसर था 2018 में इनको व्यास सम्मान दिया गया था। 2018 का जो व्यास सम्मान था वो लीलाधर जगूड़ी को दिया गया था। अब इनके किस रचना के लिए इनको ये पुरस्कार दिया गया था, तो ये आपको याद रखना है, इनकी रचना थी जितने लोग उतने प्रेम। क्या थी? जितने लोग उतने प्रेम के लिए लीलाधर जगूड़ी को दिया गया था व्यास सम्मान।
और एक और क्वेश्चन बनता है इनसे, लीलाधर जगूड़ी से, कि इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार कब दिया गया? तो ये दिया गया था 1997 में, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, इस लेखक को साहित्य अकादमी कब दिया गया, इस लेखक को व्यास सम्मान कब दिया गया। तो Uttarakhand के जितने भी लेखक हैं, अगर उनको जो भी साहित्य अकादमी और व्यास सम्मान इस टाइप के पुरस्कार दिए गए हैं तो याद कर लीजिए कि उनको कब दिया गया है, ठीक है। बढ़ते आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है, Uttarakhand में फॉरेस्ट ग्रीवेंस कमेटी का गठन हुआ। तो इसका सही जवाब है 13 अप्रैल 1921 में Uttarakhand में फॉरेस्ट ग्रीवेंस कमेटी का गठन हुआ। और ये क्वेश्चन इस टाइप से पूछा जा सकता है, जब Uttarakhand में फॉरेस्ट ग्रीवेंस कमेटी का गठन हुआ 13 अप्रैल 1921 को, तो उस टाइम पे Uttarakhand के कमिश्नर कौन थे, ठीक है, कुमाऊं कमिश्नर कौन थे उस टाइम पे, तो वो थे पी विंडम, ठीक है। पी विंडम जो थे उस टाइम पे कमिश्नर थे और इसके अध्यक्ष भी थे, ठीक है, फॉरेस्ट ग्रीवेंस कमेटी के अध्यक्ष भी थे और कुमाऊं कमिश्नर भी थे जब ये गठन हुआ था। अगला क्वेश्चन है, कॉर्बेट नेशनल पार्क में स्पेशल टाइगर प्रोटेक्शन फोर्स का गठन कब किया गया? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, वर्ष 2013 में कॉर्बेट नेशनल पार्क में स्पेशल टाइगर प्रोटेक्शन फोर्स का गठन किया गया। बात करें कॉर्बेट नेशनल पार्क की, तो इसकी स्थापना कब हुई थी? 1936 में, ठीक है। और जब इसकी स्थापना हुई थी तो इसका नाम था हेली नेशनल पार्क। बाद में स्वतंत्रता के बाद इसका नाम हो गया था रामगंगा नेशनल पार्क, ठीक है, रामगंगा नेशनल पार्क। और उन्नीस सौ सत्तावन में इसका नाम चेंज करके हो गया था जिम कॉर्बेट के नाम पर जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क। और बात करें इसके क्षेत्रफल की, तो 520 वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है। ये भी आपको पूछा जाता है इसका एरिया कितना है, तो 520 वर्ग किलोमीटर। और ये फैला है दो जिलों में, पौड़ी और नैनीताल में, ठीक है, पौड़ी और नैनीताल में ये कॉर्बेट नेशनल पार्क फैला है, ठीक है। और ये क्वेश्चन पूछा जाता है इसका प्रवेश द्वार कहाँ है, तो इसका प्रवेश द्वार है नैनीताल ढिकाला में, ठीक है। तो इस क्वेश्चन से आपको इतना याद रखना है। स्पेशल टाइगर प्रोटेक्शन फोर्स का गठन कब हुआ था? 2013 में, 2013 में। और 1973 में इसको, एक और क्वेश्चन आपको याद रखना है, 1973 में इसको पहला, देश का पहला टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था, ठीक है। 1973 में कॉर्बेट नेशनल पार्क को देश का पहला टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था। बढ़ते आगे, अगला क्वेश्चन है, टिहरी हाइड्रोलिक्स डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन की स्थापना कब हुई? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, वर्ष 1988 में टिहरी हाइड्रोलिक डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन, जिसे शॉर्ट में कहते हैं टी एच डी सी, इसकी स्थापना हुई थी। और कब हुई थी ये? 12 जुलाई। एग्जैक्ट डेट आपसे पूछ लिया जाए तो 12 जुलाई आपको याद रखना है, ठीक है, 12 जुलाई। और हेडक्वार्टर की बात करें तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? ऋषिकेश में इसका हेडक्वार्टर है। और टिहरी डैम की बात करें तो टिहरी डैम है भारत का पहला और विश्व का चौथा सबसे ऊंचा डैम, ठीक है। कैसा डैम है? ऊंचा डैम है। इसकी टोटल हाइट है 260.5 मीटर, ठीक है। ये क्वेश्चन यहाँ से पूछ लिया जाता है, 260.5 मीटर। अगर फीट में आपसे पूछ ले तो 855 फीट, ठीक है, लगभग 855 फीट इसकी हाइट है। और इसकी जो इसका निर्माण कार्य शुरू होता वो होता 1978 से, और ये कब पूरा हुआ था? ये होता 2006 में इसका निर्माण कार्य पूर्ण हुआ था, ठीक है। टोटल कैपेसिटी की बात करें तो, तो तीन फेज में इसमें पावर प्रोडक्शन किया जाता है, तो इसकी टोटल कैपेसिटी है 2400 मेगावाट, ठीक है, 2400 मेगावाट, ये याद रखना आपको। बढ़ते आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है, वीरचंद सिंह गढ़वाली पर्यटन रोजगार योजना की घोषणा की गई। तो इसका सही जवाब है 1 जून 2002 को, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। 1 जून 2002 को वीरचंद सिंह गढ़वाली पर्यटन स्वरोजगार योजना की घोषणा की गई, ठीक है। और वीरचंद सिंह गढ़वाली से आपको रखना है पेशावर कांड, ठीक है। पेशावर कांड कब होता? 23 अप्रैल 1930 को, ठीक है। और 1930 को एक और घटना हुई थी, क्या हुआ था? तिलाड़ी कांड। और ये घटना कब हुई थी? 30 मई 1930 को हुआ था तिलाड़ी कांड, ठीक है। तो इस क्वेश्चन से आपको इतना याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, टिहरी रियासत का भारतीय संघ में विलय कब हुआ? तो इसका सही जवाब है, काफ़ी बार रिपीट होता है क्वेश्चन और काफ़ी इजी क्वेश्चन भी है, आपको आता भी होगा, लेकिन आपको याद रखना है इसका विलय हुआ था, और जिनको नहीं आता है तो उनको याद रखना है कि 1 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को टिहरी रियासत का भारतीय संघ में विलय हुआ था और ये बना था पचासवां जिला उस समय संयुक्त प्रांत का, ठीक है। पचासवां जिला बना था जब टिहरी रियासत का भारतीय संघ में विलय हुआ था। और टिहरी रियासत के अंतिम शासक कौन थे, ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है, तो थे मानवेंद्र शाह, ठीक है, मानवेंद्र शाह ये जो थे टिहरी रियासत के अंतिम शासक थे। बढ़ते आगे, अगला क्वेश्चन है, गैरसैंण में मंत्री परिषद की प्रथम बैठक कब हुई? तो इसका सही जवाब है 3 नवंबर 2012 को गैरसैंण में मंत्री परिषद की प्रथम बैठक हुई। ध्यान रहे यहाँ पर कहा गया है मंत्री परिषद की, ना कि विधानसभा की, ठीक है। तो 3 नवंबर 2012 को मंत्री परिषद की पहली बैठक होती है। उसके बाद 14 जनवरी 2013 को भरारीसैंण विधानसभा भवन का शिलान्यास होता है, ठीक है। और 9 नवंबर 2013 को जो है भरारीसैंण जो विधानसभा है उसका होता है भूमि पूजन। लेकिन आपको याद रखना है गैरसैंण में राज्य विधानसभा की प्रथम बैठक कब हुई? तो हुई थी 9 से 11 जून 2014 में, ठीक है। तो ये थी राज्य विधानसभा की गैरसैंण भरारीसैंण में प्रथम बैठक, ठीक है, ये आपको याद रखना है। और गैरसैंण को स्थायी राजधानी बनाने के लिए एक कमेटी गठित की गई थी, तो वो था दीक्षित आयोग। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, 2003 में गठित की गई थी और इसने अपनी रिपोर्ट सौंपी थी मुख्यमंत्री को 17 अगस्त 2008 को, ठीक है। 2008 को दीक्षित आयोग ने अपनी रिपोर्ट सौंपी थी और रिपोर्ट में ऐसा था कि गैरसैंण को स्थायी राजधानी नहीं बनाया जा सकता है, बहुत सारे कारण इसमें लिखे गए थे, ठीक है। तो आपको इतना याद रखना है इसने कब सौंपी थी अपनी रिपोर्ट 2008 में, और कौन सा आयोग बनाया गया था गैरसैंण को स्थायी राजधानी बनाने के लिए, तो वो था दीक्षित आयोग, ठीक है। बढ़ते आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है, फुटबॉल को राज्य खेल कब घोषित किया गया? ये भी काफी रिपीटेड क्वेश्चन है। तो फुटबॉल को राज्य खेल घोषित किया गया था 2011 में, ठीक है। Uttarakhand का राज्य खेल आपसे पूछा जाता है तो क्या है? फुटबॉल। और इसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा जाता है, Uttarakhand का राज्य गीत क्या है? तो Uttarakhand का राज्य गीत है Uttarakhand देवभूमि मातृभूमि सत सत वंदन अभिनंदन। और इसको भी कब घोषित किया गया था राज्य गीत? 2016 में इसको राज्य गीत घोषित किया गया था। और 2016 में ही Uttarakhand की राज्य तितली भी घोषित की गई थी और उसका नाम क्या है? कॉमन पिकॉक बटरफ्लाई, ठीक है। कॉमन पिकॉक बटरफ्लाई जो है Uttarakhand की राज्य तितली है। अगला क्वेश्चन है, आर्यभट्ट विज्ञान शोध संस्थान की स्थापना कब हुई? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, उन्नीस सौ चौवन में आर्यभट्ट विज्ञान शोध संस्थान की स्थापना हुई। और इसकी स्थापना कहाँ हुई थी? वाराणसी में, ठीक है। 20 अप्रैल, एग्जैक्ट डेट आपको याद रखनी है, 20 अप्रैल उन्नीस सौ चौवन को वाराणसी में इसकी स्थापना हुई थी। बाद में इसको स्थानांतरित कर दिया था 1955 में, कहाँ? नैनीताल में। और अभी ये कहाँ लोकेटेड है? नैनीताल में ही है। और कौन सी पहाड़ी पे है? तो मनोरा पीक है, मनोरा पहाड़ी, उस पर लोकेटेड है। एरीज इसका शॉर्ट फॉर्म होता है, आर्यभट्ट विज्ञान शोध संस्थान, ठीक है। और स्थापना आपको याद रखनी है उन्नीस सौ चौवन में इसकी स्थापना हुई थी। बढ़ते हैं आगे। अगला क्वेश्चन है, जोशीमठ औली रज्जू मार्ग कब शुरू किया गया था? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, ठीक है। देखिए अक्टूबर 1993 में जो है जोशीमठ औली रोपवे को शुरू किया गया था, ठीक है। इस क्वेश्चन से आपको इतना रखना है कि जोशीमठ औली रज्जू मार्ग या जोशीमठ औली रोपवे की शुरुआत कब की गई थी? अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे में। अगला क्वेश्चन है, उत्तरांचल उत्थान परिषद की स्थापना कब हुई? तो उत्तरांचल उत्थान परिषद की स्थापना होती है 1988 में, 1988 में। और किसने की थी? इसकी स्थापना की थी सोबन सिंह जीना ने, ठीक है। सोबन सिंह जीना ने उन्नीस सौ अट्ठासी में उत्तरांचल उत्थान परिषद की स्थापना की। अगला क्वेश्चन है, हिमालयन पर्यावरण अध्ययन और संरक्षण संगठन, जिसका शॉर्ट फॉर्म होता है हेस्को की स्थापना कब हुई? तो हेस्को की स्थापना होती है 1979, उन्नीस सौ उन्नासी में, ठीक है। और कौन करता है इसकी स्थापना? इसकी स्थापना की थी अनिल प्रकाश जोशी ने, ठीक है। अनिल प्रकाश जोशी, ये नाम आपको रखना है, अनिल प्रकाश जोशी ने 1979 में हेस्को की स्थापना की। और अनिल प्रकाश जोशी से आपको एक करंट अफेयर का क्वेश्चन याद रखना है, वर्ष 2020 में इनको पद्म विभूषण पुरस्कार दिया गया था, ठीक है। वर्ष 2020 में अनिल प्रकाश जोशी को पद्म विभूषण दिया गया था और इन्होंने ही 1979 में हेस्को की स्थापना की थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय सैन्य अकादमी आईएमए की स्थापना कब हुई? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, 1 अक्टूबर 1932 को, ठीक है। देखिए देहरादून में सर फिलिप ने भारतीय सैन्य अकादमी यानी कि इंडियन मिलिट्री अकादमी की स्थापना की थी 1 अक्टूबर 1932 को। डेट आपको रखनी है, इंपॉर्टेंट डेट है, कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो बढ़ते आगे। अगला क्वेश्चन है, Uttarakhand जल विद्युत निगम लिमिटेड की स्थापना कब हुई? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, 12 फरवरी 2001 को Uttarakhand जल विद्युत निगम लिमिटेड की स्थापना हुई। और वहीं बात करें यूपीसीएल यानी Uttarakhand पावर कॉर्पोरेशन लिमिटेड की, तो 1 अप्रैल 2001 को इसकी स्थापना हुई थी Uttarakhand पावर कॉर्पोरेशन लिमिटेड की, ठीक है। और पिटकुल पूछा जाता है कई बार, पिटकुल की स्थापना हुई थी, पिटकुल, तो इसकी स्थापना हुई थी 1 जून 2004 को, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको याद रखने हैं। पिटकुल की स्थापना हुई थी 1 जून 2004 को। यूपीसीएल यानी Uttarakhand पावर कॉर्पोरेशन लिमिटेड की स्थापना हुई थी 1 अप्रैल 2001 को और Uttarakhand जल विद्युत निगम लिमिटेड की स्थापना हुई थी 12 फरवरी 2001 को। अगला क्वेश्चन है, गोरखाओं ने अल्मोड़ा पर अधिकार कब किया? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए 1790 में, ठीक है। देखिए अल्मोड़ा जो थी चंद राजाओं की राजधानी थी और चंद शासकों को हराकर अल्मोड़ा पर अधिकार किया था गोरखाओं। अंतिम चंद राजा महीन चंद को हवलबाग के युद्ध में, हवलबाग के युद्ध में हराया था गोरखाओं ने। उसके बाद यहाँ पर अल्मोड़ा पर अधिकार कर लिया था गोरखाओं ने, ठीक है, 1790 में। 1790 में गोरखाओं ने अटैक किया था कुमाऊं पर। इसके बाद सत्रह सौ इक्यानवे में अटैक करते हैं ये गढ़वाल पर। यहाँ पर ये इनका आक्रमण सफल नहीं रह पाता है, इसलिए सफल नहीं होता है क्योंकि जो चीन है वो अटैक कर देता है नेपाल पर, इनको वापस जाना पड़ता है और ये संधि करते हैं प्रद्युमन शाह के साथ लंगूरगढ़ की संधि, वो होती है सत्रह सौ इक्यानवे बयानवे में, ठीक है। सत्रह सौ इक्यानवे बयानवे में लंगूरगढ़ की संधि होती है प्रद्युमन शाह और गोरखाओं के बीच। तो आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है कि 1790 में गोरखाओं ने अल्मोड़ा पर अधिकार किया था और किसको हराया था हवलबाग के युद्ध में? महेंद्र चंद को, चंद वंश के अंतिम शासक को। बढ़ते आगे, अगला क्वेश्चन है, पवार सेना और ज्ञानचंद के मध्य दुधौली का युद्ध कब लड़ा गया? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, 1703 में, ठीक है, पवार सेना और ज्ञानचंद के मध्य दुधौली का युद्ध अथवा महलचौरी का युद्ध जो है लड़ा गया था, ठीक है। पवार सेना में कौन थे? पवार सेना की ओर से थे फतेहपति शाह, ठीक है, फतेहपति शाह और ज्ञानचंद के मध्य हुआ था दुधौली का युद्ध। देखिए सत्रह सौ अट्ठानवे में ज्ञानचंद गद्दी पर बैठा था और सत्रह सौ निन्यानवे पर उसने गढ़वाल पर आक्रमण किया था, ठीक है, पिंडारी घाटी पर, और उसके बाद बधानगढ़ पर उसने आक्रमण किया था। वहां से जो है नंदा देवी की मूर्ति लूट के लाया था, उसने फिर अल्मोड़ा में नंदा देवी मंदिर की स्थापना की थी, ठीक है। इस क्वेश्चन से आपको इतना याद रखना है कि दुधौली का युद्ध किसके मध्य हुआ था? पवार सेना यानी कि फतेहपति शाह और ज्ञानचंद के मध्य कब होता? 1703 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Uttarakhand में प्रथम पांच साल भूमि बंदोबस्त कब हुआ? तो Uttarakhand में प्रथम पांच साल भूमि बंदोबस्त होता है 1803 में, और किसके टाइम पीरियड में होता है? उस समय कुमाऊं कमिश्नर कौन था? विलियम ट्रेल, ठीक है। विलियम ट्रेल ने Uttarakhand में सात बार भूमि बंदोबस्त किए थे, ठीक है, सात बार, और अठारह सौ तेईस में पहली बार जो है पांच साल भूमि बंदोबस्त हुआ। इसे सन 80 का भूमि बंदोबस्त भी कहा जाता है। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है किस भूमि बंदोबस्त को सन 80 का भूमि बंदोबस्त कहा जाता है? तो 1823 में जो पांच साल भूमि बंदोबस्त हुआ था उसे ही सन 80 का भूमि बंदोबस्त कहा जाता है। और विलियम ट्रेल का शासनकाल था 1816 से लेकर 1835 तक, ठीक है। और विलियम ट्रेल के शासनकाल में सात बार भूमि बंदोबस्त होता है। और हाल ही में ही एक क्वेश्चन पूछा गया था एग्जाम में, अल्मोड़ा जेल की स्थापना कब हुई थी? तो 1816 में अल्मोड़ा जेल की स्थापना हुई थी विलियम ट्रेल के शासनकाल में, ठीक है। तो ये थे तिथि पर आधारित इंपॉर्टेंट क्वेश्चन Uttarakhand Gk के, जिससे एग्जाम में अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो ये था इस वीडियो का end. Thanks for watching and God bless you all.